आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया गया है किसका व्यास सबसे कम है। तो दोस्तों हमें बताना है कि किसका व्यास जो है सबसे कम है। पहला विकल्प है दाहिना प्राथमिक ब्रोंकस, दूसरा विकल्प है बायां प्राथमिक ब्रोंकस, तीसरा विकल्प है ट्रेकिया और चौथा और आखिरी विकल्प है श्वसनीय ब्रोंकियोल। ठीक है, तो दोस्तों पहले हम सभी इसे चित्र के माध्यम से समझते हैं। ठीक है, तो दोस्तों पहला दिया गया है दाहिना प्राथमिक ब्रोंकस, और दोस्तों जो क्या होता है दाहिना प्राथमिक ब्रोंकस होता है, ठीक है, यह कौन सा है, दाहिना है। ठीक है, दाहिना प्राथमिक, ठीक है, दाहिना प्राथमिक ब्रोंकस। ठीक है, इसके बाद दूसरा दिया गया है बायां प्राथमिक ब्रोंकस। तो दोस्तों जो ट्रेकिया होता है यानी कि श्वास नली, ठीक है, यह दो शाखाओं में बढ़ जाती है, दाहिना प्राथमिक ब्रोंकस और बायां, ठीक है, बायां प्राथमिक, ठीक है, ब्रोंकस। तो दोस्तों दायां प्राथमिक ब्रोंकस और बायां प्राथमिक ब्रोंकस दोनों ही क्या होते हैं, व्यास में समान होते हैं। ठीक है, किसमें समान होते हैं, व्यास में समान होते हैं। ठीक है, इसके बाद दूसरा विकल्प है ट्रेकिया। तो दोस्तों ट्रेकिया जो है इसकी शाखाएं जो है यह क्या होती है, ब्रोंकस होती है, प्राथमिक और सॉरी दाहिना और बायां प्राथमिक ब्रोंकस। तो दोस्तों ट्रेकिया का व्यास जो है यह किससे ज़्यादा होता है, ब्रोंकस से, ठीक है, बायां प्राथमिक और दायां प्राथमिक ब्रोंकस से इसका व्यास जो है क्या होता है, ज़्यादा होता है। ठीक, और तीसरा विकल्प जो है क्या दिया गया है, ब्रोंक्यूल्स, ठीक है, श्वसनी ब्रोंक्यूल्स। तो दोस्तों जो क्या होता है, टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स होती है, ठीक है, इनकी शाखाएं जो होती है यह क्या कहलाती है, रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल्स या श्वसनी, ठीक है, श्वसनी ब्रोंकियोल्स कहलाती हैं। तो दोस्तों हम चित्र में देख सकते हैं कि जो श्वसनी ब्रोंक्यूल्स है इनका व्यास जो है अन्य सभी की तुलना में क्या होता है, सबसे कम होता है। तो दोस्तों श्वसनी ब्रोंक्यूल का व्यास जो है यह सबसे कम है।
ठीक है, क्योंकि यह क्या होती है, बहुत पतली महीन होती है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि दाहिना प्राथमिक ब्रोंकस, बायां प्राथमिक ब्रोंकस और ट्रेकिया से श्वसनी ब्रोंकियोल का व्यास सबसे कम होता है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।